प्रदेश सरकार द्वारा राज्जी के सभी नागरिक अस्पतालों में डेंगू की जाज के लिए फ्लू कॉर्नर की सुविधा उपलब्ध करवाई गई है साथ ही नागरिक अस्पतालों और मेडिकल कॉलेजों में डेंगू टेस्ट की सुविधा भी निशुलक उपलब्ध है प्रदेश के वेक्टर जनित रोग विभा के निदेशक ने बताया कि राज्य में डेंगू की बिमारी अब नियंतरण में है प्रदेश में इस वर्ष डेंगू से 4,115 लोग प्रभावित हुए हैं और 10 लोगों की मोथ हुई है पंचकुला, हिसार, गुडगाउं, अमबाला और पानिपत में डेंगू के सरवाधिक मामले सामने आए हैं डारेक्टर बीबीडी जो हमारे पास केसी है पूरे हर्याना में अब सिच्वेशन 4,111 केसी हैं और इसको कंपेरिजन करें हैं पिछले इनी दिनों में तो केसी पांच जार से उपर थे तो श्तिती हर्याना में एस पर इस डेंगी इस कंसर्ण अंडर कंट्रोल है और क्योंकि सिच्वेशन को पूरा हर्याना में अनालिसिस करते हैं तो सिरफ पांस जीले हैं से हैं जिनके अंदर केसी की अधिकता रही हैं तो फ्रैमरली हमारा पंच कुला है निदेशक ने बताया कि डेंगू बिमारी में पहला अलक्षन बुखार है इसलिए किसी भी प्रकार का बुखार आने के बाद चिकित्सक से अवश्य संपर्क करें जहां भी पानी एक अच्रित होता है उसे सब तहां में कम से कम एक बार साफ करें करना चाहेंगे कोई भी इसी चीज को जो हमारा डेंगी है ये डेंगी आम तोर पर हम कहते हैं कि कुछ ज्यादा लुक्सा नहीं करता पर डेंगी हम्रेजिक फीवर भी है डेंगी सोक सिंड्रोम में है तो किसी फीवर को लाइट्ली ना लें पानी जहां भी खठा होता को इमिडेटली वीदिन वीक उसको कहली करें